हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपकी अपनी YouTube channel motivation by DIKSHA में। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं कि बौद्धकालीन शिक्षा क्या होती है। तो फ्रेंड्स, यदि आप B A B Ed first sem के स्टूडेंट हैं, यदि आप बी एड फर्स्ट ईयर भी कर रहे हैं या आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो आपके ये आने वाले सभी एग्ज़ामों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक दिया गया है। तो हम देखेंगे कि बौद्धकालीन शिक्षा क्या होती है और आपका ये जो यूनिट सेकेंड का टॉपिक है। तो फ्रेंड्स, यूनिट फर्स्ट तो मैंने ऑलरेडी वीडियो पे अपलोड कर दिया है। यूनिट फर्स्ट आपकी थी कि वैदिक कालीन शिक्षा क्या होती है। अब हम देखेंगे कि इसमें बौद्धकालीन शिक्षा क्या है। इसमें जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रव्रज्या या PabbajjaSanskar क्या है। तो जो बौद्धकालीन शिक्षा है इसकी ये विशेषता के अंतर्गत दिया गया है, लेकिन एग्जाम में अलग से ये क्वेश्चन दिया जाता है कि प्रव्रज्या या PabbajjaSanskar क्या है। तो चलिए वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और हो सके तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंडों तक भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। तो देखते हैं हम कि हमें यूनिट सेकेंड में क्या-क्या टॉपिक पढ़ना है। तो हमारा जो टॉपिक रहेगा, पहला टॉपिक रहेगा कि बौद्धकालीन शिक्षा का अर्थ, Meaning of Buddhist Education क्या है। सेकंड टॉपिक देखेंगे हम कि बौद्धकालीन शिक्षा की क्या विशेषता है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Buddhist Education. और थर्ड टॉपिक हमारा रहेगा कि प्रव्रज्या या PabbajjaSanskar क्या है, तो इसके बारे में हम देखेंगे। अब सबसे पहले हम जान लें कि बौद्धकालीन शिक्षा होती क्या है। तो बौद्धकालीन जो शिक्षा है वो मनुष्य का सर्वांगीण विकास का एक साधन मानी जाती है। इसका मुख्य उद्देश्य होता है कि पुस्तकीय ज्ञान प्राप्त नहीं करना। बौद्ध काल का जो मेन पर्पस है कि पुस्तकीय ज्ञान नहीं देना बच्चों को, अपितु मनुष्य के स्वास्थ्य का विकास करना, जिससे क्या हो कि व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक का ये एक प्रमुख साधन माना जाता है। जो बौद्धकालीन शिक्षा होती है वो उत्तर वैदिक काल में धर्म के अनेक दोष आ गए थे। इसमें कर्मकांडों की भी प्रधानता हो गई थी। इसमें स्त्री तथा शूद्र जो है की दृष्टि से देखे जाने लगे थे और उनकी शिक्षा की इन-, इन्होंने उपेक्षा भी कर रहे थे। ऐसे समय में क्या हुआ कि भगवान बुद्ध ने अवतार लिया। उसके बाद उन्होंने जो धार्मिक क्रांति उपस्थित की उसका प्रभाव तत्कालीन शिक्षा प्रणाली पर भी पड़ गया और परिणाम स्वरूप एक नई शिक्षा प्रणाली सामने आई, जिसे हम कहते हैं बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली कहते हैं। जो बौद्धकालीन के जो प्रवर्तक थे वो थे महात्मा बुद्ध जी थे।
बौद्धकालीन का जो प्रारंभ हुआ है वो आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व गौतम बुद्ध ने किया था, जिसने इन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की। बौद्ध धर्म को व्यापक हिंदू धर्म का ही एक विकसित रूप माना जाता है। बौद्ध धर्म के जो प्रचार एवं प्रसार के लिए इन्होंने बौद्ध मठों तथा विहारों की स्थापना भी की थी और प्रारंभ में इन मठों तथा विहारों को एकमात्र उद्देश्य था कि बौद्ध धर्म की शिक्षा प्रदान करना, जिससे सभी धर्मों के छात्रों को मठों और विहारों में भी शिक्षा दी जाने लगी। बौद्ध धर्म में निर्वाण प्राप्ति पर अधिक बल दिया गया। अब हम देखेंगे कि निर्वाण से अभिप्राय क्या होता है। तो निर्वाण यानी होता है कि उस स्थिति से जिसमें सभी लालसाएं समाप्त हो जाती हैं और बुद्ध काल की शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य था कि छात्रों को ऐसे आचरण सिखाना जिससे मस्तिष्क में स्थिरता एवं शांति हो सके। और यह जो शिक्षा थी वो नालंदा विहार यानी कि बौद्धकालीन शिक्षा का एक गौरव बन गया था। अब हम देखेंगे कि बौद्धकालीन शिक्षा की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ BuddhistEducation. तो बौद्धकालीन शिक्षा की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं। इसमें पहला पॉइंट है हमारा प्रव्रज्या या PabbajjaSanskar. ये क्या होता है कि बौद्धकालीन में प्रवेश करने से पहले PabbajjaSanskar के कुछ नियम होते हैं। सेकंड पॉइंट है शिष्य की दिनचर्या। बौद्धकालीन में जो बच्चे जो रहते थे उनका प्रवेश होता था तो उनकी डेली लाइफ कैसी थी, सुबह से लेकर शाम तक वो क्या करते थे, इसकी इम्पोर्टेंस कुछ देखेंगे। थर्ड पॉइंट है कि गुरु और शिष्य का कैसा संबंध था बौद्ध काल में। फोर्थ हम देखेंगे कि व्यवहारिक विषयों की शिक्षा, बच्चों को कौन-कौन सी शिक्षाएं दी जाती थी। अगला फिफ्थ है हमारा स्त्री शिक्षा और सिक्स्थ है बौद्ध काल में छात्रों की संख्या, निवास स्थान, भोजन और रहन सहन। अगला पॉइंट है सेवन्थ, व्यवसाय या औद्योगिक शिक्षा। अब एक एक करके हम इनको समझते हैं फ्रेंड्स। तो पहला जो पॉइंट है हमारा प्रव्रज्या या PabbajjaSanskar. देखते हैं कि प्रव्रज्या और PabbajjaSanskar होता क्या है। तो PabbajjaSanskar का मतलब ही होता है कि बाहर जाना, यानी कि गोइंग आउट। बालक अपने परिवार को त्याग करके, पूर्व स्थिति का परित्याग करके संघ में प्रवेश करता था। इस संस्कार का संबंध केवल उन व्यक्तियों से होता था जिनके जीवन का मुख्य उद्देश्य होता है कि बौद्ध भिक्षु बनना। वही बच्चे जाते थे कि जिनका मेन पर्पस होता था कि वो क्या करें, उनके जीवन का लक्ष्य ही है कि बौद्ध भिक्षु बनना। PabbajjaSanskar में जो विनय पिटक में बताया गया है कि इसके कुछ नियम हैं कि बच्चा जब PabbajjaSanskar में प्रवेश करता है तो उनको कुछ नियम से फॉलो करने पड़ते हैं, जिसमें पहला पॉइंट है कि बालक अपने सिर के बाल मुड़वा लेता था, पीले वस्त्र धारण करता था, प्रवेश करने वाले मठ के भिक्षुओं के चरणों को अपने मस्तक से स्पर्श करता था।
और साथ ही साथ उनके सामने पालती मारकर भूमि पर बैठ जाता था। मठ का सबसे बड़ा जो शिक्षक था यानी कि भिक्षु था, उसे तीन बार शपथ लेने को कहता था, यानी कि उनको सिखाया जाता था कि कैसे आपको गुरु के सामने रहना है और कुछ नियम्स बताए जाते थे। तीन बार शपथ में बोला जाता था कि बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघ शरणम गच्छामि। तो बुद्धम शरणम गच्छामि का मतलब होता है कि बुद्ध की शरण में जाना, धम्मम शरणम गच्छामि यानी कि धर्म के शरण में जाना, और संघ शरणम गच्छामि का मतलब होगा कि संघ के शरण में जाना। तो इस प्रकार से जो मठ का सबसे बड़ा टीचर्स होता था वो बच्चों को तीन बार ये शपथ लेने को बोलता था। अब जो PabbajjaSanskar है तो शपथ लेने के कुछ दस नियम होते थे, जिसे हम दस सिक्खा पदानी भी कहते हैं। इसके कुछ दस रूल्स होते हैं। पहला रूल्स होता था कि चोरी नहीं करना। यदि आप PabbajjaSanskar में प्रवेश ले रहे हैं तो आपको ये नियम फॉलो ही करने पड़ते थे। पहला पॉइंट है चोरी नहीं करना। सेकंड पॉइंट है जीव हत्या नहीं करना। थर्ड है असत्य भाषण मत करना, यानी कि असत्य नहीं बोलना। फोर्थ है अशुद्ध आचरण नहीं करना, अशुद्ध शब्द का उच्चारण नहीं करना होता था वहाँ पर। वर्जित समय पर आहार नहीं करना। फिर सिक्स्थ है कि मादक वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना। अगला पॉइंट है श्रृंगार की वस्तुओं का प्रयोग मत करना। फिर आठवां पॉइंट है कि बिना दिए हुए किसी वस्तु को ग्रहण नहीं करना। जब तक आपको कोई वस्तु नहीं दे देता तब तक आप उसको नहीं ग्रहण कर सकते। और नौवां पॉइंट है सोना, चांदी और बहुमूल्य वस्तुओं का दान नहीं लेना। और नेक्स्ट दसवां पॉइंट है नृत्य, संगीत आदि के पास जाने का प्रयास मत करना। तो PabbajjaSanskar में शपथ लेने के दस नियम इस प्रकार से हैं। जो PabbajjaSanskar था उसमें बालक जो रहते थे वो नव शिष्य या नव भिक्षु या सामनेर या श्रमण या सिद्ध बिहारिका कहलाते थे। PabbajjaSanskar में सामनेर का श्रवण अपने द्वारा चुने जाने वाले शिक्षक या गुरु से 12 वर्ष तक शिक्षा ग्रहण करते थे। इसमें बालकों तथा पुरुषों के समान बालिकाओं एवं स्त्रियों को भी PabbajjaSanskar होता था। साथ ही साथ यदि PabbajjaSanskar हेतु माता-पिता की अनुमति बहुत ही आवश्यक होती थी, इसमें आज्ञा प्राप्त करना ही आवश्यक होता था। तो ये हो गया फ्रेंड्स कि PabbajjaSanskar होता क्या है, इसके क्या-क्या नियम्स हैं।
बौद्धकालीन शिक्षा की सेकंड विशेषता जो है वो है शिष्य की दिनचर्या का महत्व। तो बौद्ध काल में जो शिष्य रहते थे उनकी दिनचर्या का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट महत्व होता था। इसमें जो बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में नियमित रूप से गुरु की सेवा करना छात्र के लिए एक अनिवार्य था। जो शिष्य रहते थे वो अपने गुरु की शारीरिक सेवा के अतिरिक्त उनके निवास स्थान को भी स्वच्छ रखते थे, यानी कि वो जहाँ गुरु रहते थे वहाँ पे साफ सफाई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती थी। साथ ही गुरु के हाथ पैर धोना, वस्त्र परिवर्तन करना तथा विश्राम की व्यवस्था करना, ये सारा जो काम था वो शिष्य का काम था। इसलिए जो शिष्य रहते थे वो गुरु का पूर्ण अनुशासन मानते थे। सेकंड विशेषता है गुरु शिष्य का संबंध। तो वैदिक काल में जो गुरु और शिष्य का वही संबंध था कि इनको पिता और पुत्र के जैसे संबंध माना जाता था, इसलिए इनका जो संबंध है वो इसकी संबंध में पवित्रता विद्यमान थी। उन दोनों का संबंध कैसा था? घनिष्ठ था, स्नेहपूर्ण था, क्योंकि वो पिता और पुत्र के जैसे रहते थे। गुरु शिष्य दोनों ही संघ में आश्रित रहते थे, यानी कि संघ यानी कि समूह में रहते थे। और बौद्धकालीन शिक्षा में जो संघ रहती थी वो इसकी जो सत्ता थी वो सर्वोपरि थी, सर्वव्यापकता थी, सर्वोपरि थी। थर्ड फोर्थ पॉइंट है व्यवहारिक विषयों की शिक्षा। तो वैदिक काल में बच्चों को व्यवहारिक विषयों के बारे में भी बताया जाता था कि आपको कैसे व्यवहार करना है, कैसे बात करना है, इनके बारे में भी उनको शिक्षा दी जाती थी। इसलिए वो विभिन्न विभिन्न विषयों का ज्ञान कराते थे। फिफ्थ पॉइंट है स्त्री शिक्षा। तो बौद्ध काल में स्त्री शिक्षा का भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान था। इसमें राजाओं, महाराजाओं तथा धन संपन्न लोगों के घरों की स्त्रियों को ही शिक्षा प्राप्त किया जाता था। सिक्स्थ पॉइंट है बौद्ध काल में छात्रों की संख्या, निवास स्थान, भोजन और रहन सहन। तो बौद्ध काल में जो छात्रों की संख्याएं रहती थी उनके रहने के लिए एक स्थान दिया जाता था और भोजन की पर्याप्त व्यवस्थाएं भी होती थी, रहन सहन होता था, किस तरीके से रहना है। तो एक भिक्षु एक नवीन भिक्षु को ही शिक्षा दे सकता था। साथ ही भगवान बुद्ध भिक्षुओं को मठों तथा विहारों में रहने की आज्ञा देते थे। यहाँ जो बौद्ध काल में जो रहने की जो व्यवस्था थी वो सबसे ज़्यादा कहाँ होती थी? मठों तथा विहारों में होती थी। नेक्स्ट पॉइंट है सेवन, व्यवसाय या औद्योगिक शिक्षा। तो बौद्ध काल में बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ व्यवसाय के बारे में भी शिक्षाएं दी जाती थी, जैसे बुनना, सिलाई करना, कढ़ाई करना, इनके बारे में उनको सिखाया जाता था। और चिकित्सा शास्त्र के अध्ययन का जो केंद्र था वो था तक्षशिला माना जाता है।
इसमें नालंदा तथा विक्रमशिला के विश्वविद्यालय में उनको विशाल प्रकार के भवन, तत्कालीन चित्रकला, मूर्तिकला तथा अन्य जो बौद्ध विहार हैं वहाँ पे इसके जो स्तूप हैं इसके प्रमाण होते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने बौद्धकालीन शिक्षा का मीनिंग देख लिया और इसकी जो विशेषताएं पढ़ ली हमने, Pabbajja Sanskar के बारे में जान लिया। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही है। अगली वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि मुस्लिम कालीन शिक्षा क्या होती है, इसमें मकतब और मदरसा के बारे में जानेंगे। तो I hope friends, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो नॉलेजेबल लगी है। तो यदि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई है तो
हमारे चैनल Motivation By DIKSHA पर लाइक करिए, कमेंट करिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा friends. Thanks for watching, like and subscribe this video. Thank you friends.